मेरी हर कामना का आधार है शिव मेरी हर नदी की ना है शिव मेरी हर सांस का मालिक है शिव शिव कहते हैं कि तुम्हारी किस्मत तुम खुद ही बनाते हो मैंने कभी तुम्हारा नियंत्र नहीं करता लेकिन जब तुम बुरे कर्म करते हो तो मैं तुम्हारा सहार जरूर करता हूँ इंसान को अपने कर्मों पर पूरा विश्वास है तो महादेव उस पर असीन क्रिपा बरसाते हैं अगर कोई आपकी कीमत न समझ सके तो मिराश मत होना क्योंकि कबाड के व्यापारी को हीरे की परख नहीं होती मौन और मुसकान ये दो शक्तिशाली उपकरण है मौन कई समस्याओं को हल करने का एक तरीका है और मुसकान कई समस्याओं से बचने का कोई भी इनसान ऐसे ही अपने आपको नहीं बदलता जिन्दगी में कुछ हाथ से ऐसे होते हैं जो इनसान को बदलने पर मजबूर कर देते हैं जिन्दगी एक बार मिलती है यह बिल्कुल गलत है, सिर्फ मौत एक बार मिलती है जिन्दगी तो हर रोज मिलती है शिव कहते हैं करने दो जो आपकी बुराए करते हैं ऐसी छोटी छोटी बाते तो सिर्फ छोटे छोटे लोग ही करते हैं सिर्फ धोखा देना ही धोखा नहीं होता किसी के साथ अपने पन का नाटक करना ये भी बहुत बड़ा धोखा होता है हिम्मत नहीं हारना अभी आगे जाना है, जिन्होंने कहा था तुम से नहीं होगा, उनको भी करके दिखाना है। शिव कहते हैं जिसका भी साथ दो खुले, आम दो, विरोधी कहलाओगे, लेकिन गद्दार नहीं। कोई भी रिष्टा अपनी मर्जी से नहीं जुड़ता क्योंकि आपको कब, कहा और किस से मिलना है, यह शिव ही तै करता है। इस दुनिया में शिव से बाहर कुछ भी नहीं है। शिव बहुत जटिल है और इनका सार पूर्ण है। जानने और मुक्ती का प्रथम शोध आदी योगी शिव ही है। सिर्फ उस एक के सामने जुको, वो हर किसी के सामने तुहें जुकने नहीं देगा। अच्छे लोगों की संगत में रहो, क्योंकि सुनार का कच्रा बादान से भी महंगा होता है। शिव कहते हैं, जो आपके सही बातों का भी गलत मत्तम निकालते हैं, उनको सफाय देने में अपना वक्त बरबाद न करो। एक दिन शिकायत आपको वक्त से नहीं बलकि खुद से होगी। कि खूबसूरत जिंदगी आपके सामने थी और आप दुनियादारी में उलजे रही। कुछ लोग कहते हैं कि औरत का कोई घर नहीं होता। परंतु सच तो ये है कि औरत के बिना कोई घर ही नहीं होता। सही दिशा और सही समय का ज्यान नहीं हो तो उपता हुआ सूरज भी डूपता हुआ नजर आता है। गिर्गित माहौल देखकर रंग बदलता है और इंसान हालात देखकर रंग बदलता है। दुनिया का सबसे भागेशाली इंसान वही है, जिसके पास भोजन के साथ भोग है, नींद के साथ बिस्तर है और धन के साथ धर्म है। उस इंसान से हमेशा ही दूरी बनाए रखें। जिस इंसान को खुद की गलती का एहसास नहो। मदद लेने तो सब लोग आ जाते हैं। परंतु जब आपको मदद की जरूरत होती है, तो मदद करने वाला कोई नहीं दिखता। शिव कहते हैं अच्छे कर्म करिये और भूल जाए। समय आने पर बेफलेंगे जरूर बलेड की धार बहुत तेज होती है, परंतु पेड को। नहीं काट सकते। कुलहाड़ी मजबूत होती है, लेकिन बाल को नहीं काट सकती। वैसे ही हर इंसान की अपनी काबिलियत के अनुसार श्रिष्ठ होता है। इसलिए अपने आपको किसी और के साथ मत तोलिये मुसीब्ते रूई से भरी हुई थैली की जैसी होती है। देखते रहोगे तो बहुत भारी दिखेगी और उठा लोगे तो एकदम हलकी हो जाएगी। जब परमात्मा को आपसे प्यार होता है तो वो आपके लिए वही करते हैं। जो आपके लिए अच्छा होता है और तमाम लोगों को आपसे दूर कर देते हैं जो आपके काबिल नहीं होते। अपनी समस्याओं को कभी किसी के साथ साजहा न कीजिए क्योंकि 80 प्रतिशक लोग आपकी उन समस्याओं की परवाह नहीं करते और बाकी के 20 प्रतिशक लोग खुश हो जाएंगे कि आपके पास यह समस्याएं हैं। जब शिव का तिरेनेत्र खुला तो सब कुछ जला दिया। यहां आग बताती है कि महादेव ने अपने भीतर से सब कुछ जला दिया। कहने वाले तो बिना सूचे समझे कुछ भी बोल देते हैं। लेकिन कभी यह सूचा है कि सुनने वाले पर क्या बीटती है। जीवन जीने के लिए मौन आवश्चक है। परंतु बात जब मर्यादा की आती है तो शस्त्र उठाना अनिवार्य हो जाता है। मन खराब हो तो खराब शब्द नहीं बोलने चाहिए क्योंकि मन तो बात में ठीक हो जाएगा। परंतु एक बार बोले हुए शब्द कभी ठीक नहीं हो सकते। किसी को धोखा देना एक कर्ज है जो आपको किसी और के हाथ से जरूर मिलेगा। उस व्यक्ति की शक्ती का कोई मुकाबला नहीं कर सकता जिसके पास शहिन शक्ती है। लड़ने की ताकत सब के पास होती है लेकिन किसी को जीट पसंद आती है तो किसी को रिष्टे शिव कहते हैं। जो इंसान अच्छे विचारों और अच्छे संसकारों को पकड़ लेता है उसे हाथ में माला पकड़ने की जरूरत नहीं पड़ती। वक्त जब म्याय करता है तो गवाहों की जरूरत नहीं पड़ती। माफी मांगने वाला हमेशा गलत नहीं होते, कुछ लोग जुप जाते हैं। रिष्टों को बचाने के लिए अरजुन ने दस लाख सैनिकों को त्याग करके श्री कृष्ण को चुना। यह विश्वास का उप्तम उदाहरण है। भरोसे में साबधानी भी आवश्चक है क्योंकि कभी कभी खुद के दांत जीव को काट लेते हैं। उपवास हमेशा अन्यका ही क्यों लोग लालत चुगली, काम, क्रोध और गंदे विचारों का भी करना चाहिए। उनकी बातों की तरफ जरा साभी ध्यान मत दीजिये, जो आपके पीट पीछे आपकी चुगली करते हैं। इसका सीधा सा अर्थ है कि आप उनसे दो कदम आगे हैं। लोग आपको जरा सी बात पर छोड़ देते हैं और शिव जरा सी प्रार्थना से आपका हाथ थाम लेते हैं। दरिया बनकर किसी को डुबाने से अच्छा है कि आप जरिया बनकर किसी को बचाएं। कोई फर्क नहीं पढ़ता कि जीवन की परिस्थितियां क्या है। शिव हमेशा साथ रहते हैं। छोटी छोटी समस्याओं का नहीं मुक्ति का समाधान है। शिव के प्रेम में चूर होने का आनंद है। वह संसार की माया में हंसने का भी नहीं है। आगे बढ़ने वाला व्यक्ति कभी किसी को बाधा नहीं पहुचाता और दूसरों को बाधा पहुचाने वाला व्यक्ति कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता। बोलने से पहले सोच लो क्योंकि बोलने के बाद सोचा नहीं पच्चताया जाता है। जीवन में आगे बढ़ना हो तो बहरा हो जाओ क्योंकि अधिकतर लोगों की बातें मनोबल गिराने वाली होती है अगर आपका कोई शत्रू नहीं है तो इसका मतलब यहाँ है कि आप उन जगहों पर खामोश थे जहां बोलना बहुत जरूरी था प्रेम कभी भी अपनी जरूरत पूरी करने के लिए नहीं होता प्रेम हमेशा एक दूसरे के सुख दुख के साथ और भावनाओं को समझने के लिए होता है कुछ तो कमी का ही एहसास है वर्ना गंगा पर इतनी भीड नहीं होती जब जब आया हूं तेरे द्वार कुछ न कुछ मुझे जरूर मिला है शिव तेरी जोती से प्रकाश पड़ता है शिव की भक्ती से मेरा मन बदल गया मेरे अच्छे कर्म ही मेरा धर्म बन गया बुद्धे तो सब के पास होती है परंतु चालाकी करना है या इमानदारी या संसकारों पर निर्धर करता है जीवन में त्याब के बिना कुछ भी पाना आसान नहीं एक सांस लेने के लिए भी पहली सांस छोड़नी पड़ती है जो लोग आपके जज़पादों की कदर नहीं करते उन्हें अलविदा कहने में कोई बुराई नहीं संभाल कर रखी हुई चीज और ध्यान से सुनी हुई बात कभी भी काम आ सकती है बस तुम खुद से मत हारना बाकी सब शिव देख लेंगे घमंग से भी कुछ रिष्टे अकसर खत्म हो जाते हैं कसर हर बार गलतियों का नहीं होता शंका का कोई इलाज नहीं और चरित्र का कोई प्रमान नहीं होता मौन से अच्छा कोई साधन नहीं और शब्द से दिखा कोई बाढ़ नहीं हर करीबी इंसान को अपनी राज मत बताओ जो आज आपके साथ हैं वह कल आपके खिलाफ भी हो सकते हैं जिसने अपने मन को काबू कर लिए उसकी सफलता को भगवान कभी नहीं रोक सकते फृदय से जो भिया जा सकता है वो हाथ से नहीं और जो मौन से कहा जा सकता है वो शब्दों से नहीं जिन्वों ने समय पर साथ दिया उन रिष्टों की कदर समय से ज्यादा करनी चाहिए भक्ती सच्ची हो सकती है बस नियत हमेशा अच्छी रखना हर इंसान के मन में शिव है तो मंदिरों में ढूंडने की कहा जरूरत है शिव कहते हैं वक्त की मार से गुजर रहे हो तो घबराना नहीं आप निकर रहे हैं अगर जिन्दगी में सुकून चाहते हो तो लोगों की बातों को दिलों से लगाना छोर दे क्योंकि जिन्दगी आगे बढ़ने का नाम है रुखने का नहीं परेशानी में अगर कोई सलाह मांगे तो सलाह के साथ साथ भी देना क्योंकि सलाह गलत हो सकती है परंतु साथ कभी गलत नहीं हो सकता अगर कोई तुम से कुछ मांगे तो तुम उसे दे देना क्योंकि भगवान ने आपको देने वालों में रखा है, मांगने वालों में नहीं कड़वा है सच है कि इंसान का व्यक्तित्व तभी निखर कराता है जब वो अपनो से ही ठोकर खाता है शिव कहते हैं हर किसी की जिन्दगी में समस्याएं हैं लेकिन इंसान खुद की समस्याओं को ही सबसे ज्यादा और सबसे बड़ी समझता है एक बार माफ करके अच्छे बन जाओ परंतु दो बारा उस इंसान पर भरोसा करके बेवकूफ मत बनो अपने तो वो होते हैं जिन्हें आपके दर्द का एहसास हो वरना हाल चाल तो रोड पर आते जाते लोग भी पूछ लिया करते हैं मेहंत का फल और समस्या का हल देव से सही पर जरूर मिलता है जब आप दूसरों का अच्छा चाहते हैं तो वही चीजें आपके जीवन में वापस आती है यही प्रकृती का नियम है तूटी हुई चीजें सबसे ज्यादा ततलीख देती है जैसे भरोसा, दिल, नींद और उमीद इसकी अच्छा पूरी नहीं होती तो क्रोध बढ़ता है और पूरी हो जाती है तो लोध बढ़ता है इसलिए जीवन में हर परिस्थिती में धैरय बनाये रखना श्रिष्ठता है मेरी शक्ति शिव में ही संधव है शिव मेरे गुरु मेरे आराध्य है नित्य शिव को नमन करता हूँ, नित्य शिव के भजन करता हूँ दोस्तों ये वीडियो यही पर समाथ होती है आशा करते हैं कि आपने इस वीडियो से काफी कुछ सीखा होगा मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए हर हर महादे